जोस्तों मैं अजब लोगों को बतने जाए रहों दुनिया के सबसे ख्रत अनाक यानी रुमन से भरा हुआ हैंगिंड ब्रियुझ की वारी जो दोस्तं स्वूजर लेंड में मिलता है जिसका नाम है टिक अे ओको ब्रीज ज स्विजर लेंड में मिलता है इस हुजालन का एक फट्जटन इस्तल है ये ब्रीज टिटलिस परवतिय प्रदेश में स्थिद है जो इतरलकन और लुशन के ब्रीज में स्थिद है टिटलिस क्लिफ वाक ब्रीज एक फैडल फुल है स्थिद अकर्शक चड़ाई पर बना है इस पुल की लंबाई लगभग 1000 मिटर यानी 328 फीट है और ये परवतिय इलागे की बारे में अनुथा और रुमन स्थ अनुभा फ्रादन करता है टिटलिस वर्वतिय प्रदेश एक लंबे रस्ते यत्रा से जा सकते हैं और यह पड़ जटको को हिमालयो हशो बार्फिले सुटियों और चलते गर्मों धोब का आनंद लेने का मौब का मिलता है टिटलिस क्लिफ वर्वर्वर्वर्शल ने समय आपको नीचे गहराई खाईयों और बार्फिले पहारों के बीच चलने का अनुभाफ होता है जो अनुभाफ जो अध्वत और भायानक हो सकता है यह एक अनुथा अनुभाफ है जो टिटलिस वर्वर्वर्वत्य प्रदेश में आने बाले परजटको के लिए भायानक यात्रा का भाग हो सकता है जो टिटलिस प्रवर्वत टिटलिस वर्व टिटलिस वर्विज जो स्विजा लेन फेकप फशिद फुर्जटन सन सकत्र हैं यह फितलिस पहाड़ी परिश्त इत है और dikels कि दर्शकों को आपने बेहत उची और अकर्शक चड़ाई से जोड़ता है टिटलिस क्लिफ और व्रीज एक धातु रिती पुल है जिसकी लंबाई लगभग 100 मिटर मैंने पहले ही बताय थाई यह इस तक्निक के साथ बनाया गया है कि आपको पुल पर वाक करते समय कि बाया वह बातावरान का आनांद लेने का मौका मिलता है टिटलिस क्लिफ वाक व्रीज पुल से आप अखर्शक हर्शों का आनांद ले सकते हैं जो टिटलिस पहाड़ी के शुटी से उपलब्द होता है यहां से आप टिटलिस धर्थी अभियत्ची की खिलाड़ी की कुशलता का अनुभब भी कर सकते हैं जो वहां इस उसाई स्थन पर अकरशन का अनांद लेने आते हैं जो टिटलिस क्लिफ और व्रीज स्वीजलन के मौंट टिटलिस फर्वत और स्थित एक बहुत ही बिशेश पर जटन स्थन है यह एक बिशल का यह पेदलपुल है जो परवतिया सेत्रों में एक आनुखा अनुभब को दर्शाता है कि टिटलिस क्लिफ और व्रीज से फांस फुट चौड़ा पुल है और इसकी लंबाई लगभग मैंने पहले यह बताया और तीन ठीहंड़ेट फीट है यह पल दर्शों से बना हुआ है और जब आप इस पल पर सलते है तो नीचे गहरे खाईयों के नजदी की हश्व का अनंद ले सकते है टिटलिस क्लिफ वाग ब्रीज अकर्शन का केंडर है जिसे शिफ टिटलिस रेलवे से जाना जा सकता है इसकी नजदिक एक बर्फ के गोफ़ा आइस फ्लायर भी है जिससे आप शफर का अनंद ले सकते है इब्रीज अपने आनुखे डांचे के लिए विखा थे जो आपको विशल पर्वतिय शेत्र में खड़े होकर प्राकितिक शंदर जो का अनंद लेने का वशर देता है यदि आप टिटलिष प्लिफ वाक ब्रिस और इस इस्थान के बारे में अधिक जनकर इसाता है तो स्वीजर लेंग के इस्थान या पट्जतन विभाग से संपक कर सकता है तो दोस्तों यही था उसका वीडियो अच्छा लाएक तो लाइक कमेंट और सब्सक्रेब कर देना अधिक।